नमस्कार दोसों आप शुभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों रोज रोज कर रहा है आपके उपर जादू टोना जे दोसों इस नाम का व्यक्ति दोसों आप शुभी को बता दे कि इस नाम के व्यक्ति शी आप हो जाई शावधान वरना रोज रोज के इस तांत्रिक क्रि दोसों इसलिए दोसों आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और दोसों शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखेगा जिया दोसों आज की इस वीडियो में हम आपके जिवन के बहुत बड़ी अच्छी बात करने वाले हैं हम आपके जोन की बहुत ये बड़े शच्चाई के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि आपके उपर आखिर तांतिर किर्याई रोज रोज कर रही हैं, और ये क्यों कर रही है, कैसे आप इस व्यक्ति से छुटकारा पाशकते हैं, कैसे फिर शे आपने जुनकाल में आर्तिक तंगियां दूर कर सकते हैं, कैसे खुशियों बड़ा जीवन आप वैतीत कर सकते हैं, दोसों सभी जानकरियां बहुत तीक गहरी तरीके से, कराओं के गोचर पर निन्मित हैं, जिनिएगर आप कर लेंगे, जिनिएगर आप शुन लेंगे, तो दोसों हंडेट परशन कले हैं, कि भागी का सीताराच चमकता रहेगा या दोसों हम आप शिवी को बस्तादे कि आज की वीग्में, हम आपको जो मंतर बताने वाले ही, हम आपको जो उपाए, जो शमाधान बताने वाले ही, दोसों होई शावी बातें, आपकी कंडली के लिए बहुती कारगार दोस्तों सुरू से लेकर अंति तक दिखना आपका शबसे बड़ी जिमधारी होगी क्योंकितों यह जो व Aberta है यह जो विगती है आपके जुन काल में बहुत ज़ाधा नुक्शान कर रही है और अने वाले श्मय में भी आपको बहुत ज्यादा नुक्शान करेंगी तो शमय अगर आप शावदान हो जाएंगे तो दोसों आप बहुती बड़ा श्वक्ष इंजान बनेंगे जिया दोसों पहले दोसों श्वर परतम जो भी अपने माता पिताशी प्रेम करते हैं दोसों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरूर करें और कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन से लिख दें जै माता दी दोसों माता रानी का शिर्वात आप शिर्वी को प्राप्त होगा शाद दोसों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें माता रानी का शिर्वात आप शिर्वी को अभी प्राप्त होगा जिया दोसों तो आई दोसों बात करते हैं शुरूआत करते हैं कि एक बहुत एच्छे ग्यांशे दोसों प्रभु श्री राम कहते हैं कि जो व्यक्ति शच्चाई के रास्ते पर चलता है उनके जूनकाल में परिशानियां जरूर आती है लेकिन उसकी नाव कभी नहीं डूपती ज्यादोसों तो दोसों भगवान श्री राम का यह बात अग है आपको जान श्रीमारना चाहता है दोसों आपको बता दे कि पिछली कुशालों से इस रास्टि के जो लोग है जो आपके जोन में शब्से ज़्यादा परिशान है चयर्दोसों बर्मान में विश्व में कुल जितनी वी राश्या हैं समझत रास्यों में से आपकी ही एक एक लोता एशी है जिनके पिछले कुछ वर्स बहुती ज़्यादा दुखत बीते हैं और शाय दोसों बहुती मुश्यवितों का शामना भी आपने किये हैं एशी में दोसों आप लोग को बताना चाहेंगी दोसों यश में जो आपकी गरहों की पस्तिती है वह दर्शार ही है क आज रात बारा बजे से आपके उपर तांतरिक किरियाएं कुछ लोग करने वाले हैं यो के हैं तो दोसों आपकी जुनकाल में शंकट आने वाली है जिया दोसों पर दोसों इस बार जो आपके उपर शंकट आने वाले हैं जो मुश्युपिते आने वाली है इनमें आपकी ह चुपी हुई दिख रही है जिए दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि दोस्तों आपका नेचर बहुती शीधा होता है पहुती श्रल्शोभाव के आप लोग होते हैं और दोस्तों आपके मन में कोई भी कपट नहीं रहता है दोस्तों कभी किसी को लेकर आप बुरा नहीं सो दोस्तों नहीं किसी को पीजी ढखलने के बारे में भी सोचते हैं प्रणु दोस्तों इतने शीदे इतने अच्छी होने की बावजुद भी इस राशी के जातकों का लाब पूरा दुनिया उठा रही है और दोस्तों लोग आपके भूलेपन का फायदा उठा कर अपने में फंसते जाते हैं जियां दोस्तों और शी के चलते आपके जुनकाल में शंकुर्णों का आपको श्मना करना पड़ता है तो दोस्तों आपकी जोर्म में छुपे कोई तीन एशे लोग हैं जो आज रात 12 बज़े जियां दोस्तों पूरा शुन दिजिए आपके ही जीवन कोई बड़ी मुश्वत आपके शराज सकती है तो दोस्तों इसमें आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि दोस्तों आपके राशी के जो भी जात तक हैं आपको तीन गलतियां बताने वाले हैं जिस दिन जिस तीन गलतियों को दोस्तों आप अपने आने वाले आगे जिवन में बिल्कुल ही ना करें बिल्कुल ही ना दोराएं जिया दोसों अभी भी आप इन गलतियों को गांट बांध लें जिया दोसों चाहे आप कुछ भी कर लेंगे प्रंतु आपने जीवन में तीन गलतियों को कभी भी भूल कर नहीं करेंगे जिया दोसों जब आप इनके बारे मे जानेंगे तो दोस्तों शर्व पर्थम आपकी गलती आती है शबी को अपना शमझने की भूल जया दोस्तों इस राशी के जातक शबी को अपना मानते हैं या लोग दोस्तों एकता में विश्वास रखते हैं आप लोग सोचते हैं कि शबी का विकास एक साथ होना चाहिए दो दोसों अगर हमारे जिन्दगी में मुशिवत आए तो शवी को एक शाथ रहकर जहने चाहिए ज्यादोसों और वहीं दूसरे लोगों की शोच आपके विप्रित होती है ज्यादोसों आपको बिता दें आप हमेशा अपने शाथियों का अपने मीत्रों अपने रिस्तेदारों का भला चाते हैं परिवारों का भला चाते हैं उनकी मुशिवतों में आप सामिल रहते हैं उनके मुशिवतों को भी आप अपने शर ले लेते हैं प्रतु दोस्तों वह लोग केवल केवल आपके भोलेपन का फायदा उठाते हैं जी हां दोस्तों आपको बता दें कि जब भ आशे भाग जाते हैं जै दोसों अगर आपको हमारा यह बात सचा लग रहा हो दोस्तों हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा जै दोस्तों कि आप कभी अपने जुनकाल में एशे हुए हैं जब आप अपने गलती को अपने शर ले लिए हैं उनके मुश्युवतों को आपने बांटा है पर दोस्तों जब आप पर शंकट आया तब दोस्तों शब भाग गए दोस्तों आपको अपने मुश्युवतों का शामना अकेले ही करना पड़ा इसलिए दोस्तों आप इन शबी बातों को गांट बांद कर लग लिजिए कि दोस्तों बिना किसी को सोचे बिना कि करते रहेंगे तो दोसों आपका दुख आपको ही मिलेगा किसी और इंशान को नहीं मिलेगा आपको अपना दुख श्वेंग ही जहलना पड़ेगा किसी और को बिल्कुल भी फरक नहीं फड़ने वाला तो दोसों आज आप अपने की सोचें पर दोसों आपके दूसरी गलतिय होती है कि दोस्तों जिस भी व्यक्ति से मुलकात करते हैं आप जीवन से जुड़े शबसे बड़े महत्मुन बातों को शेयर कर देते हैं तो दोस्तों यह बात को आपको ध्यान वेरकना चाहिए कि जिस भी इंसान से मिले चाहिए आप से बार-बार मिले हो या फिरे बहुत सा में अच्छा बनने के लिए आप अपने जीवन से जुड़े कुछ भी महत्मुन बातों को बिल्कुल भी शेयर ना करें कि दोस्तों ऐसे ही लोग होते हैं जो एक दिन ही भले आप से मिलते हैं लेकिन दोस्तों आपके शबी बातों को जान लेते हैं और फिर आपके उपर में बिषाते हैं कि दोस्तों आप उनमें फंसते चले जाते हैं जैने दोस्तों और तिसरी गलती आपके जीवन में यहां है कि दोस्तों धन के मामले में किसी परहते जीए भभुषान ना करें कि마 दोसों वर्तमान श्रमय में पेषा ही सब कूछ है जар दोसों बात कड़ भी है लेकिं दोस्फों जीए दोर में किसी का भी नियत बिगड़ शकता है दोस्तों वहें दोस्तों घरों की आज की जो इस्तिती है वो आप बता रहें दोस्तों आज रात 12 बजे से आपके उपर कुछ लोग तांतरिक किरियाई करने वाले हैं यो कहें तो दोस्तों अपने बातों के जाल में आपको फशाने वाले हैं तो दोस्तों इसे लोगों से आपको बचना है, जो लोग आपके जोनकाल में आपके पहचान में हैं, दोस्तों उनसे आप दूर रहें, जो भी लोग आपको इसे बातों में पहचाना चाहते हैं, तो दोस्तों इसे व्यक्ति की आप पहचान करें, और ढून ढून कर उनसे वन्त करतें पर दोस्तों कम दोस्तों की फिश्वें जरदया हो तक नहीं लगीए रसे पार्थ दोस्तों बंत में बात करते हैं कि तंत्र के रिया जादू टोने या फिर किशिवी भूत प्रेत उपरी हवाउं शे बचने के लिए दोस्तों आपको कौन से उपायो को करना चाहिए जे दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि 108 बार गायत्री का जब करने के बाद गाय के घीशे गायत्री यग करने से तूरंद ही लाग मिलता है जे दोस्तों परांत शुर्यास्त के शमय असनान करके एक शाप शुत्रे बरतन में आधा किलो गाय के कच्चे दुद में शुद् उन्दे मिलावें अब घर की छट के नीचे तक परते कमरे जीने गैलेरी आदे शबी जगों पर उच दूद के छीटें हर्मान चलिशा का पाठ या फिर गायत्री मंत्र का उचारण करते हुए लगा दें दोस्तों शिडग दें बचे वे दूद को मुझे द्वार के बाहर नहीं होगा तो दोस्तों बहुती कारगार उपाय है इन उपायें को आप जरूर किजिएगा जे दोस्तों उमीद करते हैं आज का यह वीडियो अगर आपको पशंद आये तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद झाल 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 झाल